कि दोस्तों वेलकम तो मैं चैनल सीविल एल्मेंट्स मैं आपको यहां पर हाइवे का काम बताने जा रहा हूं इसमें कैसे क्या चल रहा है का इधर देखिए आरी वाल जो पैनल खड़ा है इधर में प्रिकास्ट इसके अंदर में अंदर साइट से यह जियो स्ट्रीप जो यह इस मों छीरिफ एंदेखिया हूं कि इस देखिया है इस बना कर किया साइज जहीं इसम इसको और एक जगह प्लेस किया एदर से देख लीजिए और यह यहां पे भी ऐसा ही है और इसको यहां फिक्स किया है देखिए जियो इस्ट्रीफ है इसके उपर दूसरी लेयर आएगी मिट्टी की और इसको कमपेक्शन करेंगे रिटेनिग वाल को कि फिक्स करने के लिए है यह सामने में इस्ट्रक्चर है मैं वी का कि यहां देखिए यहां भी ऐसा ही सेम प्रोसिजर यहां भी हुआ है यह पनी इसमें दोना चाहिए मैं निकाल देता हूं अगर कर देता है अगर काम करवाने के लिए तो आपको पता होना के आड़ा इस फिक्स किया गया है ठीक है इंदिखा रहा हूं न इस वीडियो में यह जो है लाइनमेंट है मन्वी है यहां पर माइनर ब्रिच इस्टेक्चर का काम हो गया है और यह देखिए दोस्तों यहां पर जो स्वाइल है इसको अमने खुला छोड़ा है खोदा हुगा है इसको सामने में कि इसमें पानी तो नहीं बोलेंगे लेकिन नमी था नमी इसको निकालने के लिए इसको खोद के सुखाते हैं क्योंकि इसमें मुश्चर स्वाइल में बिल्कुल नहीं रहना चीए इसको प्रॉड़ा नहीं बाद में उखड़ जाती है अपने सुनते हैं वीडियो में कहीं आता है तो यह इसको इसमें नमी रहती है नमी को अम लोग देखिए इसको खोदा गया है खोद करके सुखा रहें पुरा बेट दिखाते तो हमें यह देखिए यह पूरा जो है खोद करके छोड़ दियें इसको सुखने के लिए सुख जाएगा पूरा प्रापर इसको चेक करेंगे उसके बात में दूसरी लेयर इसके उपर डाला जाएगा आगे भी ऐसा ही थे आगे भी पुरा हम कि देखिए इस वीडियो में यहां पर सब इसको सर्फेस को खोद करके सुखाया जा रहा है सुखने की बाद ही पुरा प्रापर इसको पिर दूसरी लेयर का मिट्टी इसमें डम करके कंपैक्शन करेंगे ठीक है दोस्तों इस वीडियो में इतना ही तो फ्रेंड्स देखें इसमें मिट्टी डालने का काम अभी जियो इस्ट्रीक के उपर सुरू हो गया है यहां मिट्टी फेला रहा है और आगे आपको दिखाता हूँ यहां भी देखें यहां भी मिट्टी अभी लाकर रखा हुआ है और फोल्टर में जब स्मसीन खेलाते हुए पूरा करके जाएजी में कह रहे हुए हाइवे का रोलिंग का काम चालो हुए दीखें वहां रोलर खड़ा है कि यह तो पाइजी आप थाफ़ा है